आप सबी का स्वागत है अगर आप चैनल पर ना है तो प्लीज चैनल के बिले सब्सक्राइब करें चाहिए और पहले लगा को प्रेस करना बिल्कुल ना मिले चीज़ सही में रेना है वीडियो के नोटिप्टिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिलती रहे जैसा मैंने लाज वीडियो में बता था कि मैं फूरी दिंगले केमेस्टिर पर फोकस करवाँगा जो केमेस्टिर के लिए मैंने कई सारे टॉपिक्स बता थे लास्ट वीडियो में सब चैक्टर बता थे तो अगर आपने वू नहीं दीखा है तो प्लीज उसको पहले देख ल दाने जा रहा हूं जिसमें अब को सब्सक्राइब करते हैं वीडियो में फॉर्मूला के बताऊए और कुछ चीव के सांथ है उसके बारे में बताऊंगा उसको कहा पर यूश करते हैं कैसे यूश करते हैं वो सबकुछ आपको तीज़े दिए प्रभी आपको पताई चल ज जैसा कि आप चानते हैं इसको मुलारीटी कहते हैं सो मुलारीटी को फॉर्मूला है सिवा फॉर्मूला यादा के विलेस 1000 मॉलेक्टिलर वेट मॉल्टिपलाइब वेट लगी यहां पे जो यहां ले जुए है वह हमारा जो शोलिजन होता है उसका छूलूम दिएस लताता है और यहां पे फॉर्मूलाU है वह था कि मॉलच गद्टाल वेट होता और यहां पर ihbぎ होता है है और IT, इसको हम देखने हैं इसको यह equivalent weight है solute का, यह solute का weight है और यह आप जानते हżej solution का volume है, ठीक है, फो यह नार्मालेटिक के लिए formula है, आप देखते है, फ़र्मालेटिक के लिए formula है पाकर फोर्मूला आहे वंह्ता तो ओनग तो दिङो आ को इनदेट यहां पर फॉर्मूला मासों आन तलवेसंद करेविद 0 यहां पर फॉर्मूला मास सुल्येस्टे यहां पर पर ख्याद करेविद सिंद सरी तो वह नहीं को दिया solid का लेकिन उसके लिए कैसे हमाइड आड़ करते हैं तो उसका फॉर्मॉला है molecular weight divided by acidity और basicity तो इस से हम यह find out कर सकते हैं अब आगे चलते हैं अब तुम्हाइड बेजिक formula ही बता हूंगा बाद में आगे चलते हैं बाद में मैं short cuts भी बता हूँ ठीक है तो यहां पर 100 divided by W परसेंटेज और W by W के लिए यहां पर गुतने बाद है परसेंटेज की जगह पर हमें को 100 से multiply करना बढ़ता है और परसेंटेज W by W के लिए भी कुछ नहीं है यहां पर सिर्फ इतना याद रखे ही है solid के लिए है और यह है solution के लिए तो यहां पर दिखते है volume by volume के लिए अब आगे चलते आपको मौल इंस के बारे में पता होगा मौल फ्रेक्शन बुलते है उसको सो मौल फ्रेक्शन के लिए भी formula है मौल फ्रेक्शन का formula है कि आपका जो आप जीसको भी पताना चाहिए जो product है या फिर उसके मौल लिखने है और उसको डिवाइड करना है टोटल मौल से मतलब कि अगर आप solid के मौल फ्रेक्शन करना चाहते हो तो अपर solid के मौल जो भी solid का मौल होता है वो उसको solid का मौल प्लस जो हमने solvent है उसका मौल दोनों का मौल प्लस करते है मौल फ्रेक्शन मेंता है यह उसके लिए formula है PPM के लिए formula है PPM को हम ऐसे define करता है यहां मैंने मिलिग्राम पर लिटर लिखाया है मतलब कि यह formula आपको कुछ पी ती आओ तो उसको आपको उपर मिलिग्राम में गनोट कर देना है मतलब कि आपका जो solid है उसका weight को मिलिग्राम में गनोट करना है और यहां पर नीचे solid होता है उसको लिटर में गनोट कर देना है आपको PPM इसी तरह से मिल सकता है सो और आगे चलता है सो shortcut में कई formula है एक molar rating के लिए formula है 10 by molecular weight multiply with percentage of weight by volume सो यह formula important है अगर आपको इसाम में percentage weight by volume दिया गया है सो आप molar rating find work करना चाहते हो दीचिते find work कर सकते है और एक relation है कि percentage weight by volume को हम D multiply with percentage weight by weight लिख सकते है यहां पर D क्या है सो D is density है अब को यादर नहीं density multiply with weight by weight is equal to percentage of weight by weight सो यह formula है सो अगर इसको हम इदर रख दे सो मूला रेटी के लिए और एक formula दिल जाएगा सो मूला रेटी के लिए और एक formula 10 by molecular weight multiply with percentage weight by weight multiply with density अब आगे चलते है यहां पर एक formula है जिसमें तीन लोग मतलब कि तीन वास आ रहा है मतलब कि अल्रेडी insert है density है molality है मतलब कि कोई आपको दो दिया हो या फिर कुछ मतलब करना हो तो यह formula बहुत important formula है so यह formula density is equal to molality 1 upon molality मैं यहां बहुत molality को small arm से define करूंगा so molality के लिए small arm plus molecular weight divided by 1000 so यह बहुत important formula है अगर आपको molecular weight मतलब दिया density दिये गई है मतलब करनी है so अब यहां पर इसे easily find out कर सकता है मैंने basic formula बताना रहा जाए so मैं यहां पर लिख देता हूँ 1000 multiple weight W यहां पर W है solute का है divided by molecular weight and solute multiple weight यहां पर जो weight होता है यह याद अपना सिर्फ यहां पर solvent का weight आता है यह बहुत ही important है यहां पर हम mistake कर सकता है सिर्फ अब आगे चलता है एक और morality के लिए आगे लिए यहां पर एक प्रॉब्लम है इस formula में कि यह water के लिए यहां पर हमने water का weight लिए इस formula को अगर आपको दिया गया है solvent जो water है तो ही आप इस formula को यह उसके लिए बना सायद यहां पर weight change हो जाएगा और इसके वाज़े से answer change हो सकता है तो अब आगे चलते है normality के लिए formula है अगर वह तो easily define होगा है normality is equal to acid t और basicity multiply with molarity यह formula आपको कई बार यूज में आएगा और जहीं में कई बार आता है यूज में आपको यह formula चलो करना जाएगे normality is equal to the city यहां पर A by B लिख है मतलब कि उसके acid डीडी भी हो सकते है या फिर basicity भी हो सकते है सब्सक्राइब यहां पर अगर आपने acid के साथ acid mix किया है या फिर base के साथ base mix किया है इसके वाज़से molality मतलब कि concentration होती है वो change होती है मतलब कि molality normality सुभी में कुछ ना कुछ change आता है इसके लिए formula है कि अगर आपने acid plus acid किया हो या फिर base plus base किया हो acid के अंदर acid add किया हो या फिर base के अंदर base add किया हो सो उसके लिए formula है M1 V1 plus M2 V2 is equal to MV ठीक है यहां पर जो M1 कोई एक acid के लिए कोई एक acid का molality है V1 उसी acid का जो volume था उसकी volume है मतलब कि जिस में डाला है और M2 है उसमें भी formula लेटी है दूसरे की यहां पर टोटल आपको इस formula से आपको ऐसा बता कि आपको यह फैंडूट करना है यहां पर जो V आएगा वो V1 plus V2E होगा ठीक है इस formula से आपको फैंडूट करना है और वह आपको कर सकता है कि अगर आपको acid दिया गया है और उसमें आपने base को add किया है सो तब formula क्या बनेगा so acid and base अगर mix होते है so water बन जाता है so इसके लिए कुछ भी लिए M1 V1 – M2E2 is equal to Mv यहां पर formula कोई भी हो सकता है यहां मैंने M1 V1 के लिए इसके लिए base लिए लेकिन कुछ भी हो सकता है अगर यह बढ़ा है जो बढ़ा है उसमें सब हमको minus करना है अगर यह बढ़ा है तो formula ऐसा बन जाएगा so please इसको आगे चलता है अब आगे चलता है कि अगर हम पानी एड़ कर रहा है मतलो कि water को एड़ कर रहा है so water गया करता है तो concentration दिसन है उसको कम करता है लेकिन अगर हम water एड़ करता है या फिर water क्रम करता है यहां पर molarity मलता concentration में चैनल पर so N1V1 अगर आप water एड़ कर रहे तो और M1V1 M2V2 इस formula में आप NB define कर सकते है यह तो molarity के लिए अब ऐसे DT-based history के इसाफ से N में ले जाएगा बात में आप इसली कर सकते है अगर आपको M find करने के बाद अब NB find कर सकते है ठीक है और भी है source formula पर चलता है यहां पर मैं Henry का formula देखता हूँ P is directly proposed on to mole fraction so P is equal to a constant आता है जिसको KH different करता है जो KH रहता है उसको Henry का constant बलवा जाता है so यहां पर से अगर हमारा KH बढ़ेगा यह important time के पुछा जलता है so उसकी वाज़े से अपना X mole fraction कम होगा mole fraction कम हो रहा है so आपका temperature increase होगा याद रखिए important time के वए यहां पर अगर आपका KH है यहां पर है वह low हो रहा है तो आपका जो X है यहां से तो हम देख सकते है KH is a.p by x मतलब की inversely proportional है so यहां से था X तो इजी लिए हमको पता जो जाए दोनों भी inversely और KH हो T है मतलब की temperature और Henry constant है वह directly proportional होते है so इसके वाजा से यह low यह आपको याद अपना है so अब आगे चलता है आगे मैं route की कुछ दो बताना जाओंगा so route का लो यह है कि आपके route का लो तो डिफरेंट दो लो दिये है so route के दो लो है so दोनों लोगों में दिखा होंगा उसका फर्स्ट लो है वह non-volatile solid के लिए और second law है दूसर्थ यह non-volatile में क्या होता है कि उसकी वज़द से pressure क्रेट नहीं होता है और pressure में कुछ changes होता है उसके हिसाथ से उसने law बनाया था so non-volatile के लिए आप लागो बताना चाहूंगा so non-volatile के लिए P1 is directly proposed on to X1 अब पुछो के P1 क्या है X1 क्या है so P1 है वैपर pressure sorry यहाँ पर P1 है जो अपका solvent है उसका bracer है और X1 है वो solvent का mole correction है so यहाँ पर फिर से constant आएगा P1 0 P1 not इसको क्या कहते है so यह अगर वो solvent है उसका जो bracer होता है यह यह एक formula हो गया बाद में अगने add किया आपको ऐसा पुछा जा रहा है कि जो solvent है उसकी वज़े से pressure में difference कितना होता है so अब ऐसे define कर सकते है P1 not minus P1 यह अगर रखे P1 हम इसा हर बार less less than P1 not होता है so और आगे चलते है second formula second formula ऐसा है कि आपने solidar किया है उसकी वज़े से क्या होगा कि आपका pressure प्रेसर का वो प्रेसर और बढ़ जाएगा so pressure बढ़ा तो उसने add के लिए formula बना दिया वो कुछ नहीं है P is equal to PA P1 plus P2 मैंने जैसे बता है कि P1 को मैं बता हूँँगा solidar का pressure और P2 को बता हूँँगा solidar का pressure so P1 क्या होगा P1 not X1 plus P2 not X2 so यहां से मैं p redefine कर सकता हूँ easily so यह P यह उसने wallet i solid के लिए formula लगा रहा था ignore wallet i solid के लिए so यह route का formula था तब आगे चलता है कि यहां पर बात पतना पूल गया कि अगर आपको सिर्फ X2 दिया गया तो आप क्या दरेगे so X2 दिया गया है so आप X1 की जगा 1- X2 लिख सकता है वह इस formula पर पूल कीज़े so easily आपको मिल जाए और यहां से मैंने P1- P9 तो बता दिया लेकिन अगर आपको X2 दिया गया है T आपको X2 दिया गया है X2 के पास जाना है so अब X2 के पास कैसे जा सकते हो so यहां पर मैं P1 की जगह पर कुछ रखता हूँ X1 P1 नॉट so P1 नॉट खुमा निकलेगा 1- X1 so is equal to P1- X2 SL एक्टा है sorry, अपको बता है अपको एक्टा है इसका मैं P1- X2 SL एक्टा है अगर यह फर्मुला है यहाप मैं P1- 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 P1 नॉट P1- P1 नॉट नॉट दिया फर्मुला रखता है वह क्या बता है P1- X2 so P1-Nॉट दो निकला देंगे so is equal to X2 यह एक अच्छा सा फर्मुला है जो कही बाद यूज में हो जाता है और कैसा होता है कि A2 जो होता है मतलब कि MOL होता है जो SOLVANT काटा का वह बहुत कम होता है so X2 को वह लोग Directly Defend का देता है N2-Divider में and because कि वह SOLVANT का जो MOL होता है वह SOLVANT के मोल से कई ज्यादा होता और एक फर्मूला है Elevation of Boiling Point जुसको वह DELTA TV से दिखाया जाता है उसको वह Directly Proposional होता है MOLARITY से so MOLARITY के लिए यहां पर फिट से कॉंस्टन्ट आएगा जिसको KB बोलेंगे KB होता है KB कॉंस्टन्ट है कि यहां पर MOLARITY के लिए formula लगा हैंगे so MOLARITY का basic formula मैंने आपको बता है जैसे की यह होता है तो यह DELTA TV के लिए formula यह formula यूस हो सकता है अच्छी जगावे ऐसे ही जैसे Elevation of Boiling Point ऐसे ही Elevation of Freezing Point होता है Elevation of Freezing Point पर कुश्य नहीं होता है यहां पर DELTA TV होता है तो उसकी वज़ा से KFM मिलता है जो होता है MOLAR यहां पर जो KF होता है उस KF को बोलता है MOLAR DIFFERENTION CONSTANT सो यहां पर फिर से MOLARITY का formula लगाएंगे यहां पर यह Molecular Rate है आप सब को बता है यहां पर की भी नहीं पता का सो मैंने पता दिया WIP CONSTANT है उसको बोलता है MOLAR ELEVATION CONSTANT सो यह formula गाफे IMPORTANT है अगर आपको सिर्फ अच्छा साथ अगर आपको पानी दिया है सो उसके लिए TB NOT बता जाना है वकी boiling point के हिसाब से होता है So boiling point क्या होता है आने के लिए 100 degree celsius So 100 degree celsius is equal to 373 Kelvin So यह होता है TB NOT अगर आपको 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 TB find out कने के लिए आपको TB find out कने के लिए बोलेंगे तब आपका हम आएगा क्योंकि यह TB NOT TILTA TB is equal to TB minus TB NOT होता है कि यह याद रखना और जब TILTA TF की पारी आए यहाँ पर TF NOT minus TF होता है यहाँ पर आप पुछोगे कि TF NOT गया होता है TF NOT होता है 273 Kelvin यहाँ पर 0.50 भी लिखा जाता है क्योंकि 273.50 Kelvin होती है इसलिए सो यह R है यहाँ पर 0.50 इंगल में लिख सकता है सो यह DELTA TB और DELTA TF के पार्मूला था अब आगा चलता है पर और एक पार्मूला है जो ऑस्मोडिक प्रेसर और इन बार के लिए यह आपने पदा होगा उपने बुक के लिए यह आपने बेजी है यहाँ पर मैं बता होगा कि NIT और V क्या है यह पार है जिसको ऑस्मोडिक प्रेसर इन बार बोलता है और V है जिसको ऑन वाल्यूम और शॉलिटर होता है यह लिटर होता है आपको याद़रम है यहाँ पर मिश्टेक नहीं करेंगे और यहां पर जो एन है उसको नुम्बर मोल्स अब्स आप सॉल्ट आर आप जानते ही है वो बैसिक कॉंस्टन होता है गास के लिए उसकी वैल्यू उसकी वैल्यू के इसाब से हम उसकी वैल्यू लिखते है एट पॉइंट फ्रियू अगे साब से और टी है वो टेंपरेशा डिफाइंग करता है तो यह फॉर्मूला के इसाब से वो गेस का जो फॉर्मूला था पीवी इस इकॉल तो एनार्ट अगे उसके जैसा ही नस्ती किया फॉर्मूला है और कुछ चेंज नहीं होगा है सिर्फ पी के जगापे हमने पाई लिख दिया ह अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को प्लीज लाइक किजिए शेर किजिए और सब्सक्राइब किरिए